तो आज आप सीखेंगे कक्षा दसवीं का चैप्टर नाइन साइन कॉस थीटा प्रश्नावली टू। प्रश्नावली थ्री मैंने पूरा समझा दिया है पार्ट टू पार्ट थ्री करके, उसको नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तीनों पार्ट का जा करके देखिए और इसके डाउट सारे क्लियर करें। बिना फार्मूले के मैं इस चैप्टर को समझाता हूँ। अब यकीन नहीं होता ना, चलिए देखिए पहला प्रश्न, प्रश्नावली दो का प्रश्न क्या है, two cos square theta minus three cos theta बराबर जीरो को हल कीजिए। मैंने बोला सूत्र नहीं लगता। देखो क्या किया मैंने, माइनस तीन करनी कॉस को इधर लाया तो माइनस इधर आ क्या हो जाएगा, प्लस, चिन्ह बदलता है, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, गुणा है तो भाग, भाग है तो गुणा, तो माइनस इधर आ क्या हो गया, प्लस हो गया। लो भाई, उसके बाद क्या करना है, कॉस को नीचे लाइए तो ऊपर में ये गुणा कर रहा है, इधर आ क्या करेगा, भाग, तो नीचे आ गया इसके। अब दो कॉस में एक कॉस कट गया तो डबल कॉस में से एक कॉस कटेगा तो एक कॉस बचेगा ना, और दो का दो। अब क्या किया, दो को नीचे लाया तो ये दो जो इसके साथ गुणा कर रहा था वो नीचे आ गया। अब आपको बताना है कि कॉस का करनी तीन बटे दो किस डिग्री पे आता है, तो वो तीस डिग्री पे आता है, और अगर नहीं बताना चाहते तो छोड़ दो, यही आपका आंसर है। लगा कोई सूत्र नहीं लगा ना, बताओ भाई इजीली, ऐसे ही डरते हो आप लोग, डरना नहीं है, sdmsir की क्लास है। दूसरा प्रश्न देखो, <clears throat> two sine square theta minus cos theta बराबर एक को हल कीजिए। देखिए मैंने क्या किया, फार्मूले से मान रखा। अब फार्मूला क्या है कि जब भी साइन स्क्वायर दिखे तो आपको वन माइनस कॉस रखना है, और जब भी कॉस स्क्वायर दिखे मतलब वहां आपको वन माइनस साइन रखना है। अगर आप रख के हल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसलिए मैंने साइन स्क्वायर की जगह क्या रखा, फार्मूले से वन माइनस कॉस स्क्वायर। तो जब भी मैं कुछ मान रखूंगा तो मैं ब्रैकेट में लिख देता हूं, जिससे आपको समझ जाना है कि ये फार्मूले से मान बदल गया। अब दो एक कम दो, दो एक कम दो कॉस, तो दो एक कम दो, दो एक कम दो कॉस, कॉस का कॉस, एक का एक, ठीक। इसके बाद क्या किए, ये प्लस वन को इधर लेके आ गए, तो प्लस वन इधर आ क्या हो गया, माइनस वन हो गया। चलो भाई आ गया माइनस वन। अब इस दो को इसके साथ घटा देंगे, इस दो को इसके साथ घटा देंगे और इस वाले को सामने में लिख लेंगे। तो देखिए ये बड़ी घात है, इसको सामने में लिख लिए, ये बीच में रहा और दो में एक गया, एक ठो एक बचेगा, तो प्लस टू में एक माइनस घटेगा तो प्लस वन बचेगा ना, प्लस टू में एक गया प्लस वन, ये बचा। इसके बाद क्या किए, मध्य पद तोड़े, लेकिन सामने में माइनस नहीं होना चाहिए। अगर माइनस है तो पहले माइनस का गुणा करके चिन्ह बदलो, सामने में माइनस होना ही नहीं चाहिए, अगर है तो माइनस का पूरे समीकरण में गुणा होता है, तो minus minus plus, minus minus plus, plus minus minus हो गया। क्लियर, ओके। अब क्या किए, मध्य पद तोड़े। अब मध्य पद तोड़े आपको चैप्टर वन में मैं सिखा दिया हूं, अगर आपने नहीं देखा तो जा करके देखिए मेरा वो पहला वीडियो, ना ना ना, मेरा वो, वो <clears throat> मेरा वह वीडियो जो मैंने चैप्टर वन के लिए बनाया था, ठीक। अब देखो ध्यान से, मध्य पद तोड़ो तो बीच में ऐसी संख्याएं लाओ जिसको जोड़ घटा करके ये आ जाए और गुणा करके सामने वाली संख्या आ जाए। तो देखिए अगर आप टू कॉस में सिर्फ कॉस का गुणा करते हैं तो टू कॉस का कॉस से गुणा होगा तो टू कॉस स्क्वायर हो जाएगा, जो सामने में है वो आ जाएगा। अब बीच में क्या लाना है, एक ठो कॉस, तो दो ठो कॉस में एक ठो कॉस घटाओगे तो एक ठो कॉस आ जाएगा। इसलिए आप लिख सकते हो कि एक कॉस लाना है तो टू कॉस माइनस कॉस, तो दो कॉस में एक कॉस घटेगा, एक कॉस आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इन दोनों में कॉमन निकालना है। तो दोनों में दो कॉस दिख रहा है, बाहर निकाल दो उसको। दो कॉस बाहर आया, डबल स्क्वायर में था तो एक ठो कॉस बचेगा, लेकिन यहाँ से पूरा कॉस बाहर आ गया तो वहाँ कुछ नहीं बचेगा, तो एक लिखना है। क्या लिखना है, एक तो एक लिख दिए। इन दोनों में कुछ दिख रहा है क्या, क्या दोनों में कॉस है? नहीं है। क्या दोनों में एक है? हाँ, एक दोनों में है। हर वो संख्या अचल राशि क्यों ना हो, ए से लेकर के जेड तक के, एक से लेकर के सौ तक का, ठीक है, इनमें एक रहता है, इसमें क्या रहता है, एक रहता है, इसलिए दोनों में एक है तो माइनस एक को कॉमन निकाले तो यहाँ सिर्फ कॉस बचा, और माइनस माइनस निकालोगे तो प्लस हो जाता है, और जब कुछ नहीं बचता पूरा संख्या बाहर आए तो वहाँ तो एक रहता ही है, तो एक आपको लिखना है। अब देखो यहाँ जो ब्रैकेट में हमने कॉमन निकाल के बचाया, यहाँ जो बचा दोनों सेम है, और जब भी दोनों सेम हो तो एक बार लिखते हैं, और ये जो टू कॉस है और ये जो माइनस वन है उनको एक साथ ब्रैकेट में लिख लेंगे, तो ये दोनों को एक साथ लिखा और ये दोनों को एक बार लिख दिया, ठीक। अब जो बराबर में जीरो है वो दोनों के लिए है, तो आप क्या कर सकते हैं, एक एक करके पक्षांतर कर सकते हैं। तो देखिए अगर प्लस वन को मैं उधर लाना चाहूँ तो माइनस वन हो जाएगा जो कॉस का मान होगा। इसमें अगर मैं इसको उधर लाऊं तो माइनस वन इधर आकर प्लस वन और दो उसके नीचे आ जाएगा, तो कॉस का मान एक बटे दो। अब एक बटे दो किस डिग्री पे आता है, तो साठ साठ डिग्री पे आता है। अगर आपको पता है तो रखो, नहीं तो छोड़ दो। क्या सोच रहे हो कि ये लिखो, लिखो, लिखना जरूरी है? नहीं है, इतना आपने आंसर लिया है बस हो गया, इसको बस हल करना है, डिग्री बताना जरूरी नहीं है, ठीक। अब तीसरा प्रश्न देखो, तीसरा प्रश्न है थ्री टेन स्क्वायर थीटा बराबर two sec square plus one. अब मैं जैसे यहाँ पर कहाँ पर, यहाँ पर साइन स्क्वायर की जगह वन माइनस कॉस रखा, सेम यहाँ पर सेक स्क्वायर की जगह मैं वन प्लस टेन रख रहा हूँ, ठीक है। तो जब भी सेक स्क्वायर होगा तो आप वहाँ वन प्लस टेन स्क्वायर रख सकते हैं, तो मैंने रख दिया। अब उसी वन प्लस टेन स्क्वायर में टू का गुणा करूंगा तो दो एक कम दो, टू वन ज़ा टू, ठीक है, दो एक कम दो यहाँ भी हो गया, प्लस वन का वन। अब ये प्लस टू टेन स्क्वायर इधर आएगा तो प्लस इधर आ क्या हो जाएगा, माइनस। अब दो में एक जुड़ेगा तो तीन, सिंपल, तीन टेन में दो टेन घट जाएगा तो एक ठो टेन बचेगा, टेन टनाटन। अब तीन का तीन है, <clears throat> अब स्क्वायर इधर आएगा, इसकी घात दो तो क्या बन जाएगा, करनी। अब बस यही आंसर है, और बता सकते हो कि टेन का करनी तीन किस डिग्री पे आता है, तो साठ डिग्री पे आता है। कोई डाउट? कोई डाउट नहीं, बस यहां पर मान बदला हूं और दो का गुणा किया हूं, ठीक। नेक्स्ट देखो, <clears throat> cos square minus three cos plus two बराबर साइन स्क्वायर, और यहाँ साइन स्क्वायर बदल दो फिर उसको वन माइनस कॉस स्क्वायर में, जैसे यहाँ बदले थे। अब जैसे ये बदल दिए, ये इसका स्टेप टू हो गया। अब दोनों को इधर ले आओ तो माइनस कॉस इधर आके प्लस कॉस, प्लस वन इधर आके माइनस वन। अब देखो ये इधर आया तो दोनों को साथ में लिख दिया और एक कॉस एक स्क्वायर और एक कॉस एक स्क्वायर जोड़ के दो कॉस एक स्क्वायर हो गए, ठीक है, मतलब दोनों कॉस जोड़ करके दो हो गए। अब माइनस तीन का तीन था, प्लस टू का टू है, प्लस वन इधर आके माइनस वन हुआ तो टू में वन घट गया, एक बचेगा। अब बड़ा वाला प्लस है तो आपको प्लस लगाना है, ठीक। इसके बाद देखो इसके बाद आपको ध्यान देना है ये जो पोजीशन है इसमें आपको फिर से मध्य पद तोड़ना है। क्या करना है, मध्य पद तोड़ना है। अब बीच में क्या है देखो, माइनस तीन कॉस है, क्या है माइनस तीन कॉस। अब माइनस टू कॉस में एक कॉस जोड़ोगे तो तीन कॉस आ जाएगा। तो हमने क्या लिखा, माइनस टू कॉस माइनस एक कॉस। अब फिर से कॉमन निकालेंगे इन दोनों में, तो दोनों में कॉस है, दोनों में टू है, तो टू कॉस को कॉमन निकालो तो टू कॉस बाहर आ गया। तो यहाँ से सिर्फ डबल कॉस होने के कारण एक कॉस बचा, यहाँ से तो पूरा संख्या बाहर आया तो कुछ नहीं बचेगा तो एक बचा। इन दोनों में क्या है, कुछ नहीं, एक है ना, तो एक को बाहर निकालो तो वन बचा, प्लस माइनस माइनस होता है तो यहाँ से पूरा वन बाहर आएगा तो एक ही बचेगा। अब दोनों ब्रैकेट में सेम संख्या बची तो एक बार लिख लिए, और जो बाहर में है उसको फिर से ब्रैकेट में लिख लिए, बिल्कुल पहले प्रश्न जैसे। अब अब क्या किया देखो, जीरो तो दोनों के लिए है, तो अगर इसके बराबर जीरो लूँ तो माइनस वन इधर आके प्लस वन और दो उसके नीचे, तो ये कॉस का मान है। इसके बराबर लूँ तो फिर माइनस वन इधर आके सिर्फ प्लस वन। अब दोनों ही कॉस के मान है, वो जीरो डिग्री पे आता है और वो साठ डिग्री पे आता है, बस इतना ही बताना है। चौथा चौथा प्रश्न हो गया। पांचवा प्रश्न देखो, पांचवा प्रश्न में क्या है, कॉस बट्टे one minus sine plus cos बट्टे वन प्लस साइन। अब ये सभी प्रश्नों से हट के है और बहुत ही सरल है ना, देख के समझ लो। दोनों में जो दिखा उसको हमेशा कॉमन निकालो, ठीक है, दोनों में दोनों में जो है उसको कॉमन निकालो। तो दोनों में क्या है भाई, कॉस है, कॉस बाहर, तो जब दोनों का कॉस बाहर चला गया तो यहाँ कुछ नहीं तो एक, कुछ नहीं तो एक, और नीचे का संख्या सेम है, कोई बदलाव नहीं हुआ, सिर्फ कॉमन निकाले, कुछ नहीं बचता तो एक लिखने है, लिख लिए भाई। अब तिर्यक गुणा होगा, जब भी बट्टे में हो बीच में प्लस माइनस हो तो तिर्यक गुणा होता है, तिर्यक गुणा कर दो तो वन प्लस साइन का one plus sine one minus cos, मतलब वन माइनस साइन बराबर वन माइनस साइन, दोनों का गुणा हुआ, दोनों ऊपर आ गए, ये ऊपर आके ये ऊपर आके, नीचे का गुणा होगा तो वन का स्क्वायर माइनस साइन का स्क्वायर, ठीक है। ये ऐसे जब गुणा होता है एक प्लस एक माइनस हो तो पहली संख्या का स्क्वायर माइनस दूसरी संख्या का स्क्वायर लिखते हैं। इसके बाद देखो ये साइन प्लस है और ये साइन माइनस है, तो साइन से साइन कट गया, साइन से साइन कट गया, एक और एक जोड़ करके क्या हो जाएगा, एक में एक जुड़ेगा दो बचेगा। और वन माइनस साइन स्क्वायर जो है उसको तुम कॉस में बदल सकते हो, तो कॉस स्क्वायर में बदल दिए। अब इसको उधर देखो, अब कॉस का कॉस लिखा, टू कॉस स्क्वायर को ब्रैकेट हटा करके गुणा में लिखा बराबर चार है। अब दो कॉस एक कॉस घटेगा ना, कट जाएगा, तो दो बटे कॉस बचेगा। अब कॉस को इधर लाऊंगा, चार को इसके नीचे भेज दूंगा, तो कुल मिला के कॉस का मान क्या आना है, दो बटे चार आना है। दोनों काटोगे, दो एक कम दो, दो दूनी चार, कटेगा ना दोनों एक दूसरे से, दो एक कम दो, दो दूनी चार, एक बटे दो किस डिग्री पे आता है, साठ डिग्री पे आता है। तो हुआ प्रश्न सॉल्व, पांच ही प्रश्न थे, पांचों प्रश्न सॉल्व हो गए। अब आपको कोई doubt? No sir, no doubt, ठीक है भाई। तो मैंने बताया था सूत्र नाम मात्र होते हैं और हैं भी तो बहुत ही कॉमन है। प्रश्न जितना ज़्यादा बनाएंगे सूत्र याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आप प्रश्न नहीं बनाते तो आपको सूत्र ध्यान में रखना पड़ेगा, मतलब रटना पड़ेगा। लेकिन मैं कहता हूँ क्रियात्मक प्रश्न और उदाहरण को बनाइए ना, रोज बनाइए, नहीं रटना पड़ेगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो जानते हो ना, like subscribe and share, bye bye. अब पार्ट थ्री या फोर नहीं, ये फोर होगा, पार्ट फाइव में आप पढ़ लेंगे प्रश्नावली एक के सारे प्रश्न, जैसे आपने टू का पढ़ा, ठीक। तो उसको देखने के बाद फिर नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे बहुत जल्द। Bye bye.